सदकुरू, जिब जिन्दगी में कुछ भी अमारे हैसाब से नहीं चल रहा हो, तो मोटिवेशन या प्रेरणा कहों से लेकर रहे हैं। ये एक और ऐसा कॉंसप्ट है जो पूरी दुनिया में फ्यलता जा रहा है, कि आपको काम करने की प्रेरणा कहीं और से मिलनी चाहिए। अगर आपका काम उतना सार्थक है, तो आपको किसी और चीज से प्रेरणा लेनी की जरूरत नहीं है। आप जो कर रहे हैं अगर वो जीवन के लिए वाकई सार्थक है, तो आपको वो करने के लिए अलग से प्रेरणा क्यों चाहिए। अगर आप वाकई समझें और अनुभव करें कि आप जो कर रहे हैं वो वाकई आसपास और हर जीव के लिए जरूरी है तो आपको प्रेड़ना की जरूरत नहीं, जीवन बस चलता रहेगा देखे क्या आपके दिल को लगातार धड़कने के लिए प्रेड़ना की जरूरत है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कोई भी जीवन प्रक्रिया प्रेड़ना नहीं मांगती, है न, मनसून आ रहा है, प्रेड़ना से, नहीं, यह हर साल आता है, क्योंकि प्रकृतिक प्रक्रिया जरूरी नहीं है, कि यह सिर्फ आध्यात्मिक शिक्षा हो, यह चीज लाखों तरह से वेक्थ हो सकती है, कि आप जो कर रहे हैं, वो आपकी बुनियादी जीवन प्रक्रिया के तालमेल में है, तब आपको प्रेड़ना के लिए कुछ नहीं चाहिए होगा, बस जीवन के एक गतिविधी का स्तरूंचा करने में लगे रहते हैं, अगर आप खुद को अपग्रेड किये बिना अपनी गतिविधी को अपग्रेड करेंगे, तो आप आज नहीं तो कल तूट जाएंगे, यह ऐसा है, जैसे आप फॉर्मूला वन ट्रैक पर चले गए, क्यूंकि आप फास इसे ट्रैक पर रहना चाहते हैं, तो आपको मशीन को तयार करना होगा, आपको अपग्रेड करना ज़रूरी है, अगर आप खुद को अपग्रेड करते हैं, तो गतिविधी होती रहेगी, मेरे आसपास कई लोग, कई बार सोचते हैं, मैं एक सुपर हुमन हूँ, क्योंकि मेरी गतिविधी ऐसी है, बात सुपर हुमन होने की नहीं है, अगर आप हुमन होने की संभावना को खोजें, अगर आप हुमन होने की इस संभावना की विशालता को खोज निकालें, तो आएंगे कि आपको सूपर हुमन होने की जरूरत ही नहीं है। हुमन होना अपने आप में सुपर है। इसलिए आपको किसी बाहरी प्रभाव या प्रेरणा की जरूरत नहीं पड़ेगी। जीवन की प्रक्रिया अपने आप ये कर देगी।